ये देखिए, ये मैंने ले लिए दो सादरे थे। इनको मैंने आधा आधा कट करके ऐसे काट लिया था छोटे छोटे पीस में। और ये हरा सादरा है लंबे वाला। अब मैंने चढ़ा दिया कढ़ाई में तेल। और ये मैंने डाल दिया इसमें मेथी दाना। और ये डाला इसमें जीरा। और इसमें डाल दिया मैंने। ये कई तरह का बना हुआ रखा है छोंक मेरे पास, जीरा, अजवाइन, राई वगैरह मिली हुई तो मैंने वो भी डाला था इसमें। और ये हल्दी डाल दी थी बड़ी चम्मच भर के, और ये डाली है मैंने, ये मैंने डाल दिया सादरा। अब मैं इसकी बना रही हूँ सब्ज़ी, ये सूखी सब्ज़ी बन रही है। और आज हम कई रेसिपी एक साथ बना रहे हैं, और बताऊंगी मैं आगे चल के आपको पता चल ही जाएगा कि ये ये बनना है भोग। ये देखिए मैं सूखा धनिया डाल दिया है, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। ये देखिए, इसमें पानी तो डालना नहीं है क्योंकि पानी तो ये खुद ही छोड़ता है, ये कच्चा है। और ये मैंने इधर चावल बनने के लिए रख दिए, पानी उबल गया है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल, ये बना रही हूँ चावल। ये देखिए, क्योंकि एक भोग बन रहा है इसलिए कई चीज़ें बन रही हैं इसमें, तो कई काम एक साथ हो रहे हैं, तो इसलिए मैंने इसको ये सब्ज़ी बनने रख दी है। और देखिए कितना पानी छोड़ा है इसने, ये कच्चा था ना बिल्कुल हरा। और ये इधर चावल भी पक चुके हैं लगभग। अब थोड़ी देर इनको रख के इसमें फिर मैं इनको छान दूंगी, क्योंकि कुकर में नहीं बनाए थे, ऐसे पानी निकल जाता है ना तो सही रहता है। माड़ हटा दूंगी इसका। ये मैंने ले एक कटोरी सूजी, एक कटोरी बेसन, और अब ले रही हूँ मैं दो कटोरी लूँगी आटा। ये, ये मैंने ले लिया आटा, एक कटोरी मैंने बेसन लिया, एक कटोरी मैंने सूजी लिया और दो कटोरी लिया आटा। और इसमें जितनी आपकी गुंजाइश हो उतना ले लेना। न स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, अजवाइन डाल दी है ये क्रश करके, और ये चुटकी भर हींग डाल दी है। और ये मैंने डाली है मूंगफली का पाउडर, भुनी हुई मूंगफली का पाउडर बनाया था, ये वो डाल दिया है दो चम्मच बड़े। और ये कसूरी मेथी डाल रही हूँ। आप समझ ही गए होंगे मैंने ये बाटी के लिए आटा लगा रही हूँ। अब इधर ये सब्ज़ी बन चुकी है, इसमें लाल मिर्च भी डाल दी है, पहले नहीं डालती, और ये गरम मसाला डाल दिया है। बस ये तैयार है। इसमें धनिया डाल के इसको अलग उठा के रख दूँगी। ये देखिए, ये लगभग बन चुकी है अब सब्ज़ी, बन ही चुकी बिल्कुल। ये देखिए, अब इसमें हरा धनिया डाल के इसे अलग उठा के रख दूँगी। भोग बना रहे हैं तब तक भोग नहीं लगता है, तब तक प्रसाद नहीं बनता है। ये मैंने डाल दिया है इसमें मूंगफली का तेल, आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें देसी घी नहीं डाला है मोयन के लिए। और ये देखिए, अब मैं इसको ऐसे मीड़ मीड़ के मसल मसल के बिल्कुल आटे और मोयन को एक कर लूँगी मिक्स। अब ये हो गया, देखिए मुट्ठी बन रही है ना, बस ऐसा ही हमको चाहिए। अब इसको मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक कड़ा आटा लगाऊँगी, एकदम कड़ा गूँथूँगी, माड़ लूँगी। देखो ये मैं इसको माड़ लूँगी, एकदम टाइट मारूँगी। ये देखिए ना, बहुत टाइट होना चाहिए तभी बाटियाँ अच्छी आती हैं। ये देखिए, अब भोग हम किसके लिए बना रहे हैं ये हम आगे चल के बताएँगे आपको। ये देखिए, ये मैंने गीले कपड़े से ढक के रख दिया है पाँच दस मिनट के लिए। इसमें भी मैंने एक कटोरी सूजी और एक कटोरी बेसन लिया है और ऐसे ही मैंने लिया है आटा। और ये डाल दिए मैंने इसमें खूब सारी भुनी हुई मूंगफली का पाउडर और ये देसी घी डाला है मैंने इसमें मोयन के लिए। इसमें हम नमक वमक कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि हम बना रहे हैं इसको चूरमा। ये आटा चूरमा के लिए लगेगा। गरम था इसलिए मैं चम्मच से कर रही हूँ, नहीं थोड़ा सा मिल जाएगा, ठंडा हो जाए। मैंने इसको देख लिया, कर लिया ना। अब ये हो गया आटा और ये दूध, अभी दूध से लगाएंगे हम इसको आटे को। आप चाहें तो पानी से भी लगा सकती हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप दूध से ही लगाएं। बाकी चूरमा का आटा जो लगता है ना, दूध से जो लगता है, उसके तो अलग ही स्वाद आता है। ये देखिए, इसको भी टाइट डो लगाना है हमको, एकदम टाइट लगाना। अब दोनों आटों को मेरे एक साथ रख दिया है। अब चलती हूँ मैं उधर, मैंने दाल बना रखी थी, अब मैं उसको तड़का दे रही हूँ, इसमें छौंक दे रही हूँ। फिर तेल ले लिया, जीरा डाल दिया एक चम्मच इसमें, और अब मैं इसको छौंक दूँगी। ये सूखा धनिया है एक चम्मच, ये देखिए, और ये हरी मिर्ची डाल दी मैंने। और अब मैं इसमें डालूँगी इसे थोड़ी सी चला के, हल्की सी मिर्ची वो हो जाए, फिर टमाटर डाल दिया है। ये दो टमाटर थे मीडियम साइज़ के, मैंने उनको छोटे छोटे काट के और ये छौंक दिया है। इसे थोड़ी सी देर चलाएंगे। अब हम दाल छौंक देंगे इसमें।
ये देखिए, ये मूंग की धोबा दाल है। अब बनती तो आप चाहें तो उड़द चा उड़द चना की दाल भी बना सकती हैं। आप चाहें तो जै, जैसा आप खाते हो, जो दाल खाती हो। ये डाल दी, ठीक है, छुप गई अब ये। ज़रूरी नहीं है मूंग की धोबा दाल ही बनाएँ आप। ये देखिए, और अब मैं इसको चला रही हूँ, चला के और अब रख दूँगी। ये बन चुकी है, अब इसमें मैंने डाल दिया है गरम मसाला। बस अब ये तो तैयार है दाल। इसमें भी हरी, हरा धनिया डाल के और मैं इसको अलग रख देती हूँ। ये डाल दी मैंने, हरा धनिया डाल दिया इसमें। सब्ज़ी में डालना भूल गई थी, उसमें बाद में डाल दिया था। ये देखिए डाल दिया ना मैंने। अब इसको, अब ये है बेसन और इसमें ये डाल दी मैंने, अजवाइन डाल दिए और ये डाल दिया है मैंने नमक स्वाद अनुसार और ये लाल मिर्ची पाउडर। ये थोड़ी सी मैंने खटाई डाली है और थोड़ी सी हींग डाल दी है ये चुटकी भर, चाट मसाला डाला है, दोनों चीज़ें और हल्दी भी डाली है। आप चाहें तो दोनों में से एक ही चीज़ डाल सकती हैं। ये थोड़ा सा मैंने इसमें मीठा सोडा डाला था पीछे सबसे लास्ट में। अब इन सबको मिक्स कर लेती हूँ और अब मैं इसको घोल बना के तैयार करती हूँ। ये भोग बन रहा है, ये महाभोग बन रहा है, ये देखिए। अब एक साथ बहुत सारी चीज़ें नहीं बना पा रही थी, जितनी बनी थी उतनी ही बना दी थी। ये देखिए, इसको थोड़ा गाढ़ा ही घोल रखना है। और इधर मैंने चढ़ा दिया है थोड़ा 500 ग्राम दूध, आधा लीटर। और अब इसमें मैं इसको उबाल लूँगी। और इसमें मैंने जो चावल बना के रखे थे ना, उन्हीं चावलों में से दो कलछी चावल इसमें डाल दिए हैं, क्योंकि फटाफट काम करना था, बहुत बहुत देर हो रही थी और वीडियो बहुत बड़ी हो रही थी, इसीलिए ये डाल दिया है मैंने इसमें देसी घी गरम करके। और अब ये मैं उतारूँगी इनको, तो मैं देसी घी में उतारूँगी। ये क्या है पता है, चूरमे की मुठिया ऐसे आसानी से बन जाती हैं। मोयन भी इसमें देसी घी का पड़ा हुआ है और देसी घी इसके अंदर इसको तलने में है। और फिर ये इसके जब ये बनेंगे तब हम डालेंगे। अब खीर में मैंने चीनी भी डाल दी है एक कटोरी, और ये खीर भी बन के तैयार है, क्योंकि उबले हुए चावल से की है तो फटाफट से बन जाती है। आप एक बार बना के देखना, बहुत जल्दी से बनती है और बहुत स्वादिष्ट बनती है, ऐसा नहीं है।
ये देखिए, ये सेक, इनको मद्दी आँच पे मैंने सेका है और कम से कम पाँच मिनट इसको, इनको सेकना चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल चिपचिपा नहीं है और एकदम भुरभुरा और सॉफ्ट। ये मैंने भर के एक चम्मच बड़ी इलायची पाउडर डाल दिया है खीर में। अब ये मैंने काजू, पिस्ता, बादाम, ये सब ड्राई फ्रूट्स, किशमिश, ये सब लेके मैं इसमें डाल रही हूँ एक एक चम्मच खीर में। इधर ये खीर बन रही है, उधर मेरी मुठिया बन रही हैं। ये देखिए, ये खीर बना रही हूँ मैं इधर। भोग है भाई, भोग में, भोग के लिए तो सब कुछ बहुत शुद्धता से बड़े बड़े अच्छे उससे किया जाता है, साफ़ सुथरे से। और ये हो गए हैं अब तैयारी हमारी पकौड़ों की। समझ ही गए होंगे आप, बेसन है, पकौड़े तो बनने ही हैं। और खीर बन के तैयार है अब। अब इसको हम एक तरफ रख देते हैं। और ये मैंने आलू ना बड़े वाले लेके और कद्दूकस में वो होती है ना चिप्स बनाने वाली, वो थोड़ा मोटा था, उसी से कर लिए थे फट जल्दी जल्दी में, तो ये ज़्यादा पतले हो गए। और अब ये मैं पकौड़े बना रही हूँ। ये देखिए, चक्कू से काट सकती हैं आप। ये देखिए, ये पकौड़े भी तैयार होने वाले हैं, ये बन गए हैं। और ये गोभी के भी पकौड़े बनाए हैं, ये मैंने उतार दिए थे गोभी के पकौड़े। और ये आठ पूड़ियाँ बनाई हैं, क्योंकि भाई भोग बन रहा है, सब चीज़ चाहिए। अब ये है बाटी, बाटियों को लोइयाँ ले लेके जैसे लोई बनाते हैं ना, ऐसे ही गोल गोल करके। और दे, ये देखिए एक तरफ की जो रहता है ना उसको ऐसे ही रहने दीजिए। जब ये सिक के आती है तो एकदम से फट जाती हैं, बहुत अच्छी लगती है और घी भी समाता है इसके अंदर। ये देखिए ऐसे अच्छे से सिक गई हैं। चूरमा को हमारे लाइट नहीं थी, इसलिए आज हमने इसी में कूटा है खल्लड़ मूसरी में। आप इससे भी कूट सकती हैं और लाइट हो तो मिक्सी से भी कूट सक, पिस सकता है। ये जो बचेगा उसको हम जब लाइट आ जाएगी तो हम इसके जो बाद में बचेगा उसको पीस लेंगे। ये देखिए चूरमा भी हो गया। अब इसमें हम सारी मेवा डाल लेते हैं, छान छान के ले लिया, एकदम सब भुरभुरा है, दिख रहा है ना, सिका हुआ है, कच्चा नहीं है। ये काजू, पिस्ता, बादाम, किशमिश, ये सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। अब बूरा डाल दिया है इसमें बराबर का, आप जितना मीठा खाएं उतना। ये खूब बड़ा चम्मच भर के इलायची पाउडर डाल दिया है। ये तो अपने ऊपर है, आपको कितना मीठा पसंद है कितना नहीं है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। मैं भूल जाती हूँ कहना। ये देखिए मेरी प्रार्थना है आप लोगों से, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। ये देखिए मैंने भैया को दिया था, मैंने भैया आप कर लो इसको, मैं दूसरे काम में लगी थी। ये देखिए तो अब मैं लड्डू बना के दिखा रही हूँ आपको। आप जितने भी साइज़ का बनाना चाहें, घी डाल दिया था मैंने इसमें, वो दो तीन बड़े चम्मच भर के देसी घी डाला था।
तो ये बंधने लग गए ना लड्डू। अब जो भी साइज़ बनाना चाहें बना सकती है, ये भोग के लिए बन रहे हैं। अब ये सीक्रेट है, आपको पता चलेगा आगे चल के, वीडियो में बने रहिए कि किसका भोग किसके लिए बन रहा है ये महाभोग। अब हम मैं देसी घी में इनको बाटियों को थोड़ी देर ऐसे कर कर के रख देती हूँ। ये लड्डू बन चुके हैं, ये बाटियाँ भी घी में मैंने डुबो डुबो के और घी भर भर के रख ली है अलग से, है ना। इनको बुज़ुर्ग भी खा सकते हैं, इतनी सॉफ्ट है ये, अंदर से बाहर से ही लग रहा है आपको, बाहर से भी सॉफ्ट है ये। एक क्रिस्पी भी हैं और सॉफ्ट भी हैं। ये देखिए, अब ये मेरे बेटे ने शिव पुराण पूरी की थी। हर महीने हम करते हैं ऐसा ही, खप्पर भरते हैं महादेव जी का। तो ये महादेव जी का खप्पर भरा जा रहा है। तो सोमवार को उसकी शिव पुराण पूरी हुई थी, इसलिए हमने ये सब किया था महादेव जी के खप्पर के लिए। ये महादेव का महाभोग है। महादेव जी को खीर भी बहुत पसंद है, महादेव जी को सब चीज़ पसंद है। ये खीर मोहन है, एक बर्फ़ी का पीस है। ये सब, ये खप्पर पूजा हो रही है महादेव जी की। ये देखिए, ये खप्पर भर गया। अब चलते हैं महादेव जी की तरफ। ये मेरा बेटा स्नान करा रहा है महादेव जी को गन्ने के रस से। अब ये गन्ने के रस से स्नान करा रहा है, फिर गंगा जल से कराएगा शुद्ध से। ये देखिए, हमने अपने घर में ही कर की है पूजा, फिर महादेव जी पे मंदिर में ले जाएंगे भोग को, तो वहाँ रख के आएंगे। ये देखिए, इस पे ये भांग के पत्तियाँ थी, वो रख दिए और ये भोग लगा दिया महादेव जी का। अब इस पे ये जाएगा, ये खप्पर पूजा हो गई। हर हर महादेव, राधे राधे। मिलते हैं अगली नई।